आ, अब हम बात करेंगे कि कौन से वो लक्षण होते हैं जो हम किसी भी पेशेंट में देखते हैं। जैसे एक तो है कि पेशेंट का डायग्नोसिस बन जाता है, फिर हम उसके बारे में बात करते हैं। लेकिन अब मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि Psychiatrist के मन में क्या चलता है, क्या वो उनसे लक्षण हैं जो जो उसके मन में चलते हैं, जिसके हिसाब से वो कोई भी डायग्नोसिस बनाता है। जैसे ए बी सी डी होती है और उसके बाद वर्ड्स बनते हैं, फिर लैंग्वेज और गाने बनते हैं। उसी तरह हमारी ए बी सी डी होती है चार चीज़ें। एक होता है थॉट। थॉट का मतलब है पेशेंट के मन में कैसे विचार आते हैं, दैट इज़ थॉट. सेकंड होता है पेशेंट का मूड कैसा रहता है या उसका मन कैसा रहता है, खुश, उदास, दुखी। फिर तीसरी चीज़ होती है कि वो फील कैसा करता है या परसीव कैसा करता है, या हिंदी में बोला जाए तो महसूस कैसा करता है। और चौथी चीज़ होती है बिहेवियर। बिहेवियर जो है अक्सर मरीज़ के घर वालों से पूछा जाता है या उसके दोस्तों से पूछा जाता है। जैसे कोई बच्चा हॉस्टल में रहता है तो उस टाइम उसके दोस्त ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं बजाय उसके फैमिली मेम्बर्स रह रहे थे। जो पहली तीन चीज़ें हैं, विचार कैसे आते हैं, मन कैसा रहता है और क्या महसूस होता है, ये जो सवाल हैं हम पेशेंट से डायरेक्टली पूछेंगे कि आपका मन कैसा रहता है, पिछले कुछ दिनों से आपके विचारों में कोई बदलाव तो नहीं आया, और उसके बाद आप आजकल जो महसूस करते हैं उसमें कुछ फ़र्क तो नहीं है। और उसके बाद लास्ट आएगा घर वालों से जो पूछेंगे कि उसके बिहेवियर में क्या चेंज है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं थॉट की। थॉट का मतलब है विचार। इसमें अलग अलग बीमारियों में अलग अलग लक्षण आएंगे। जैसे एग्जांपल स्किज़ोफ्रेनिया में डिल्यूजन्स होती हैं। डिल्यूजन्स का मतलब होता है कि एक गलत बात जो पेशेंट को सही लगती है, घर वाले उसको समझाते हैं बेटा ऐसा नहीं है या बेटी ऐसा नहीं है, फिर भी वो लोग नहीं मानते हैं, और वो सोच जो है पहले मरीज़ में नहीं थी, वो उसकी पर्सनैलिटी का हिस्सा नहीं थी, और इलॉजिकली वो फिर भी उसको सही साबित करता है। जैसे मान लीजिए डिल्यूजन ऑफ रेफरेंस और परसिक्यूशन कहते हैं। रेफरेंस का मतलब होता है, डिल्यूजन ऑफ रेफरेंस का मतलब जैसे पेशेंट के मन में विचार आए कि मैं रेफ़र, मुझे रेफ़र कर रहे हैं लोग, जो भी आसपास के लोग हैं वो मुझे देख रहे हैं, मेरे बारे में बातें कर रहे हैं, या मुझे देख के छींक रहे हैं, खांस रहे हैं, और वो गलत गलत कंक्लूजन्स ड्रॉ कर रहा है, गलत गलत सोच वो ड्रॉ कर रहा है। Similarly delusion of persecution. Persecution का मतलब होता है जैसे जज जो है वो क्रिमिनल्स को परसिक्यूट करता है या पनिश करता है, तो पेशेंट को ये डर लगता है कि लोग जो हैं वो मुझे जान से मारना चाहते हैं, किसी ने मेरे खाने में जहर मिलाया है, या कोई मुझ पर नज़र रख रहा है, या मेरे दिमाग में कोई कंप्यूटर चिप लगी है और उससे लोगों को पता लग जाए दिस एंड दैट. तो इस तरह की डिल्यूजन्स होती हैं। सिमिलरली जो मेनिया है या तेज़ी है उसमें डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी होती है। पेशेंट को लगता है कि मैं बहुत बड़ा इंसान हूँ, या मेरे पास बहुत पावर है, या मैं भगवान को जानता हूँ, या मैं ही भगवान हूँ। एक बार तो बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुआ था, मैंने नई नई साइकेट्री ज्वाइन की थी और मेरा एक सीनियर हिस्ट्री ले रहा था पेशेंट की। उसने बस यही पूछा था कि माता जी आपका नाम क्या है, और सामने से खींच के थप्पड़ आया और मैं डर गया उसको देख के। बाद में वो माता जी बोलती तू शेरा वाली माता को नहीं पहचानता। तो अब अगर वो माता जी हैं तो वो उनको मंदिर लेके जाते हैं, बट वो भी समझ रहे थे कि मानसिक तौर पे बीमार हैं, इसीलिए अपने आप को भगवान समझ रही हैं, इसीलिए वो एक Psychiatrist के पास लेके आए, ना कि किसी मंदिर गए। सिमिलरली डिप्रेशन में भी डिल्यूजन्स हो सकती हैं या नेगेटिव थिंकिंग होती है, जैसे होता है होपलेसनेस, हेल्पलेसनेस, वर्थलेसनेस। होपलेस का मतलब है आने वाले समय में जो है वो ठीक नहीं रहेगा, वर्थलेस का मतलब मैं किसी लायक नहीं हूँ कि कोई मेरी मदद करे, हेल्पलेस का मतलब पैसा, लोग कोई भी मेरी मदद नहीं कर पाएंगे, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं नेगेटिव थिंकिंग। या डिप्रेशन में भी डिल्यूजन्स होती हैं, जैसे डिल्यूजन ऑफ निहिलिज्म। निहिलिज्म का मतलब है जैसे दुनिया ख़त्म हो रही है। आपने बचपन में एक कहानी सुनी होगी, खरगोश बोलता है कि आसमान गिर रहा है और आसमान जो गिर जाएगा और हम सब मर जाएंगे। जैसे पेशेंट को लगता है कि हम गरीब हो चुके हैं, हमारे पैसे ख़त्म हो जाएंगे, चलेगा। आ, एक बार तो बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुआ, पेशेंट को डिप्रेशन था और उसने मुझे दिखाया और मैंने बताया, बाकायदा डायग्नोसिस बनाया कि पेशेंट को डिप्रेशन है विद साइकोसिस, मतलब उसको डिल्यूजन भी है। और उनसे मैंने फ़ीस ली और पेशेंट जो है वहीं रोने लगा। उसने कहने लगा कि doctor साहब इतने पैसे लेंगे तो हम कैसे इलाज कराएंगे, हमारा क्या होगा, और मुझे शर्मिंदा होकर फ़ीस वापस करनी पड़ी। तो उसके बाद कुछ घर वाले वापस आए, थोड़ी देर में कहते कि doctor साहब आप तो Psychiatrist हैं, आपको तो समझना चाहिए था। तो मेरे लिए भी एक ज़िंदगी का सबक था, क्योंकि पहले मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ था। मैं भी प्रैक्टिस में नया नया आया था, गवर्नमेंट सेटअप में ऐसी चीज़ें होती नहीं because you don't ask for money. तो that is delusion of nihilism, because उसकी जो रिएक्शन था इतने छोटे से अमाउंट के लिए, जिस क्लास को वो बिलोंग करता था वो इरेशनल था completely. So nihilism, delusion of nihilism में कुछ ऐसा होता है कि जो कि जैसे ओसीडी में विचार आते हैं कि मेरे हाथ गंदे हैं या मेरे हाथ साफ़ नहीं हैं या मैंने ठीक से ताला लगाया या नहीं लगाया। फोबिया में विचार आते हैं कि डर लगता है, आपको समझ आती है कि स्टेज पे जा सकते हैं, दुनिया आपको खा नहीं जाएगी, बट फिर भी घबराहट होती है, बेचैनी होती है, लोग नहीं बोल पाते हैं। अभी पेशेंट एक रिसेंटली doctor साहब की एक पार्टी थी मेरे मेंटर की, 25 ईयर सेलिब्रेशन थी उनकी, तो सबको स्टेज पे बुला रहे थे बात करने के लिए, तो उनके पोतों ने मुझे पहले ही हाथ हिला दिया कि हमसे नहीं पूछना। तो दैट इज़ सोशल फोबिया. बोलते तो हैं, बाद में उन्होंने मेरे से बात की, उन्होंने शेयर भी किया कि क्या क्या दादाजी हमारे ठीक करते हैं, क्या नहीं करते हैं, बट स्टेज पे आके यही बोलने में घबराहट होती है, सो या हिचकिचाहट होती है, तो that is part of thinking, सोच के ही डर लगता है। दूसरा लक्षण है मूड। अब सोच के साथ इमोशंस भी जुड़े हुए हैं। जब स्किज़ोफ्रेनिया में पेशेंट को ये लगेगा कि लोग मेरे बारे में बातें कर रहे हैं या डर लग रहा है, वो बातें कर रहे हैं या मुझे मारना चाहते हैं, तो उसको डर लगेगा, घबराहट होगी, शक होगा, तो ये स्किज़ोफ्रेनिया के मूड Symptoms होंगे। या कई बार एक खास स्किज़ोफ्रेनिया होता है जिसमें पेशेंट पागलों की तरह हंसता है, बिना बात के हंसता है, तो वो एक मूड है। सिमिलरली अगर मेनिया है तो पेशेंट खुश होगा। आमतौर पे तो ज़िंदगी का मकसद ये होता है कि हम खुश रह सकें। बट जब मेनिया का पेशेंट है वो उन बातों पे भी खुश होता है जिन पे खुश नहीं होना चाहिए, तब हम बोलते हैं कि ये मानसिक तौर पे बीमार हो गया। बोलते हैं ना पागलों की तरह क्यों हंस रहे हो, that is patient is laughing on those thing which is not required. Similarly जैसे डिप्रेशन है या उदासी है, उसमें मन क्या होगा, रोने का मन करेगा, दुखी मन रहेगा। केवल पेशेंट ये बोलते हैं कि रोने का मन करता है बट रोना नहीं आता या इमोशंस फील नहीं होते, दैट इज़ मूड symptoms. जो ऐसे ओसीडी फोबिया वगैरह की जो बीमारियां होती हैं जिसमें ओसीडी में डाउट्स होते हैं और फोबिया में डर लगता है, उसमें जो है घबराहट ज़्यादा होती है। जैसे माउंटेन ड्यू की ऐड आती है, डर के आगे जीत है, तो वो जो स्किज़ोफ्रेनिया वाला डर है वो एक अलग है। जो ओसीडी या फोबिया वाला डर है उसमें पेशेंट समझता है कि जो मेरा डर है वो गलत है और इससे घबराना नहीं चाहिए, फिर भी उसको घबराहट होती है। तो ये है मूड। परसेप्शन में तो बहुत, परसेप्शन का मतलब होता है महसूस करना, समझाया जाता है। दोस्तों अब थॉट और मूड, विचारों और मन की स्थिति के बाद हम बात करेंगे परसेप्शन या फीलिंग की। परसेप्शन का मतलब होता है कि क्या हम महसूस करते हैं, हम कैसा फील करते हैं। और जैसे आपने हिंदी में सुना होगा, इंद्रियां जो होती हैं, पांच इंद्रियां होती हैं, हमें दिखाई देता है, हमें सुनाई देता है, हम महसूस कर सकते हैं, हम सूंघ सकते हैं, हम टेस्ट कर सकते हैं। और एक सिक्स सेंस भी होती है जिसको बोलते हैं सिक्स सेंस, या जैसे भगवान हम महसूस करते हैं ना, उनको हम देख सकते हैं ना टच कर सकते हैं ना टेस्ट कर सकते हैं। सिमिलरली भूतों के लिए भी सिक्स सेंस होती है। और कई बार फैमिली में अगर डेथ हो जाती है तब भी लोग कई दिनों तक महसूस करते रहते हैं कि मानो वो कहीं है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये महसूस करने के अंदर आती हैं। अब कई बार क्या होता है, इन महसूस करने की क्षमताओं में ही गड़बड़ हो जाती है। जैसे जो दारू पीते हैं लोग, जब उनको विड्रॉल होता है तो कई बार उनको रस्सी भी सांप दिखाई देती है, जिसको इल्यूजन कहते हैं। ये भी परसेप्शन का ही पार्ट है। यहाँ बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुआ था, हमारी सोसाइटी में कुछ कंस्ट्रक्शन हो रही थी, तो वहाँ पे बाकायदा एक सांप था जो एक फीमेल को लगा कि ये रस्सी है, तो that is also illusion. Normally तो एग्जाम्पल ये होता है कि रस्सी सांप दिखाई दे, बट अगर सांप भी रस्सी दिखाई दे तो वो भी एक भ्रम है या इल्यूजन है। सिमिलरली सेकंड जो सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम आता है खासकर स्किज़ोफ्रेनिया का, वो होता है हेलुसिनेशन, जिसको हम देसी हिंदी भाषा में बोलते हैं कि कानों में आवाज़ें आती हैं, जबकि कोई है नहीं, लेकिन पेशेंट को ऐसा लगता है मानो चार पांच लोग खड़े हैं, वो मेरे बारे में बात कर रहे हैं और वो मुझे जान से मारना चाहते हैं, ऐसी प्लानिंग कर रहे हैं, जो दिखाई नहीं दे रहे। घर वाले उनको बोलेंगे कि ना तू जा बाहर जा के चेक करके आ। जब वो बाहर जाता है तो वो ये नहीं मानेगा कि वो लोग नहीं हैं, वो बोलेगा कि वो भाग गए या कुछ और हो गया, कोई और एक्सप्लेनेशन दे देगा। तो हेलुसिनेशन का बेसिकली मतलब है जब कुछ भी नहीं है फिर भी किसी चीज़ को महसूस करना, जो एक स्किज़ोफ्रेनिया या गंभीर मानसिक बीमारी का लक्षण होता है। या बोलना नहीं चाहिए बट एज ए Psychiatrist जो बोलते हैं या लेमन लैंग्वेज में बोलते हैं कि पेशेंट जो है वो पागल हो गया, उसको ऐसी चीज़ें सुनाई दे रही हैं जो है ही नहीं, जो एक्चुअली में घर वालों के हिसाब से सच है। So that is what is hallucination.
और उसके बाद हम परसेप्शन में इल्यूजन्स होती हैं, हेलुसिनेशंस होती हैं, सोमैटिक पैसिविटी होती है, डीपर्सनलाइजेशन, डी रियलाइजेशन होती हैं। डीपर्सनलाइजेशन का मतलब क्या होता है, जैसे पेशेंट अपने शारीरिक तौर पे कुछ महसूस करता है बट उसको पता है ये सही नहीं है। हेलुसिनेशन में तो ये समझ नहीं है, बट डीपर्सनलाइजेशन और डी रियलाइजेशन में ये समझ होती है। जैसे कई बार बच्चे चार पाँच घंटे पढ़ते हैं तो उसके बाद सर भारी हो जाता है, हाथ मोटे मोटे से लगते हैं, जब वो पढ़ाई बंद कर देते हैं, सो जाते हैं, फिर फ्रेश फील होता है। तो डीपर्सनलाइजेशन जो है अपने शारीरिक तौर पे कुछ अजीब सा महसूस करना जो सच में है नहीं, और इसकी हमें समझ भी है, ये एक नॉर्मल सा लक्षण है जो आम लोगों में भी हो सकता है। अगर ये ज़्यादा गंभीर है तो treatment की ज़रूरत पड़ेगी। डीरियलाइजेशन का मतलब है जैसे आपको पता है कि पंखा एक ही है फिर भी वो दो दो दिखाई दे रहे हैं, तो दैट इज़ डीरियलाइजेशन। उसके बाद लास्ट चीज़ आएगी बिहेवियर। बिहेवियर का मतलब होता है स्वभाव में बदलाव। जैसे स्किजोफ्रेनिया में क्या होता है, ऑटिस्टिक बिहेवियर होता है, पेशेंट जो है वो कटा कटा रहता है और कटा कटा रहता है और वो अपने आप में गुम रहता है। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो अपने में खोया खोया रहता है। खोए खोए में क्या होगा, उसको कानों में आवाज़ें आ रही हैं, उसको डर लग रहा है, उसको लग रहा है लोग मेरे बारे में बातें कर रहे हैं, मेरे पे कोई कैमरा लगाया हुआ है, खाने में कुछ मिलाया हुआ है। तो इस दुनिया में भी रहता है और अपनी इस अजीब सी बीमारी की दुनिया में भी रहता है जिसको हम समझ नहीं पाते हैं। घर वाले कई बार बोलते भी हैं, ऐसा लगता है मानो ये कहीं और ही खोया हुआ है, किसी और ही दुनिया में है। तो दैट इज़ ऑटिस्टिक बिहेवियर, खुद में खोए खोए रहना, जो कि एक ऑटिज्म बच्चों में बीमारी होती है, उसमें भी ये लक्षण देखा जाता है। उसके बाद आता है डिप्रेशन। डिप्रेशन में जो पेशेंट है उसमें सोशल विड्रॉल होता है। उसमें जो पेशेंट है वो कटा कटा रहता है, जैसे ऑफिस में किसी से बात नहीं करता या जाता ही नहीं है, घर में वो ऐसे इंटरेक्ट नहीं करता, अपने बच्चों के साथ भी नहीं खेलता, टीवी भी नहीं देखता। दैट इज़ सोशल विड्रॉल. वो उसने जो है अपने आप को काट लिया है एक तरह से दुनिया से। तो that is a change in behaviour जो उसके बिहेवियर में पहले नहीं था। जैसे कि मीनिया में क्या होगा, पेशेंट ज़्यादा डांस करता है, ज़्यादा बोलता है, मिसबिहेव करता है, ऐसी शक्लें बनाता है। ये कई बार तो लोग क्लिनिक में आके गाना गाते हैं जो कि नॉर्मल नहीं है। अगर वो नॉर्मल होते हैं तो ऐसा नहीं करते, बट जब मेनिया में होते हैं तो अपने बिहेवियर को वो कंट्रोल नहीं कर पाते। सिमिलरली कुछ और चीज़ें हैं जिनमें बिहेवियर चेंजेस आते हैं, जैसे फोबिया है। फोबिया का मतलब है ऐसा डर जो हम भी समझते हैं कि गलत है, जैसे लोगों के सामने बात करना, हाँ, कोई भाषण देना या कहीं पढ़ाना, कुछ और काम करना। फिर उसके बाद अगोराफोबिया होता है, जैसे मेट्रो में ट्रैवल करना, भीड़ भाड़ वाली जगह में जाना, तो आपको पता है कि कुछ नहीं होगा बट आप नहीं जा सकते, लिफ्ट में नहीं जा सकते, दैट इज़ ऑल्सो फोबिया. तो जब भी फोबिया होता है हमारा बिहेवियर होता है अवॉइडेंस। हम उन चीज़ों से बचने की कोशिश करते हैं जो चीज़ें हमें लगता है कि हमारी समझ या हमारे दायरे में हैं तो सही, बट हम उसको जब भी करेंगे तो हमें घबराहट होगी। जैसे अगर कोई मैथ्स का पेपर से डर लगता है तो उसका दिल करता है कि पेपर हो ही ना, तो दैट इज़ अवॉइडेंस. तो इन चारों चीज़ों में अगर कोई बदलाव आता है, चारों में से किसी एक में भी बदलाव आता है और उसकी वजह से वो ड्यूरेशन पूरी होती है और डिसफंक्शन होता है, नुकसान होता है, तब हमें Psychiatrist को दिखाने की ज़रूरत है। जैसे पहले जो विचार आते थे उससे अब अलग विचार आते हैं, पहले जो मन रहता था अब उससे ज़्यादा मन जो है डिफरेंट रहता है, उसकी वजह से नुकसान होता है। ऐसी चीज़ें महसूस होती हैं जो महसूस नहीं होनी चाहिए या जो हैं ही नहीं या गलत ढंग से महसूस होती हैं या व्यवहार है जिसकी वजह से उसको पर्सनल या सोशली नुकसान हो रहा है, तो हम सोचेंगे कि अब इसको किसी तरह से जो बदलाव है और वो समय सीमा भी पूरी हो रही है और नुकसान भी हो रहा है, इसका मतलब अब समय आ गया है कि शायद इसे Psychiatrist या psychologist को दिखाने की ज़रूरत पड़े।